नमस्कार राज़्दवाटी पर आपका स्वाकत हैं में प्रिया आपके साथ साउद के फैमस एक्टर सूरिया 23 जुलाई को अपना जन्नम दिन मना रहे थे इसी बिच उनका पोस्टर लगाने के लिए खंबे पर चड़े दो फेंस की दुखत मोध हो कई दोनों को बिचली का एक जोड़दार जटका लगा जिससे उनकी तदकाल मोथ हो गई ये घटना अंतरप्रदेश के पालनाडू जिले की है दोनों फेंस कॉलेज में पढ़ने वाले थे वे दोनों सुरिया का बेना लगाने की कोशिश करे थे तबी एक लोहे की छड़ बिचली के तारक के संपर्क में आ गई दोनों युवक करंड की चपेट में आ गए पुलिस ने दोनों की बोडी को पोस्टमाटरम के लिए फेज दिया है पालनाडू जिले के मोपुला और पलेप गाउं में पेलूरी साई और नका वेंग्टरेश नाम के दो शक्स सुरिया का जनमदिन वाला फ्लेक्स लगाने के लिए खंबे पर चड़े फ्लेक्स में एक लोहे की रॉड लगी हुई थी वही रॉड ओवर हेट बिजली के तारक के संपर्क में आ गई वो दोनों को समझ पाते तबी जोर से करंट लगा और दोनों की आन दे स्पोर्ट मोथ हो गई मरने वाले दोनों युवक नरसरा वेपेट के एक प्राइवेट डिगरी कॉलेज में सेकंड एर की पढ़ाई कर रहे थे मरने वाले युवक पेलूरी साई की भेन अनन्या ने कॉलेज प्रशासन को अपने भाई की मोद का जिम्मिदार बताया है उन्होंने एनाई से बात करते वे कहा हम कॉलेज के लिए काफी फीस भरते हैं कॉलेज जयन करने के पहले वे हमें आश्वरत करते हैं कि स्टूडेंट सुरक्षित रहेंगे और उनकी मौनीटरिंग भी की जाएगी लेकिन कॉलेज होस्टल में स्टूडेंस की नम तो मौनीटरिंग होती है और नहीं उनकी सुरक्षा के लिए कोई कदब उठाए जाते हैं हम लोग मज़दूर हैं कॉलेज के फीस भने और भाई के बहतर वविश्य के लिए एक-एक रुप्या जुटाते थे अब उसके साथ भयावा घटना घट गई इसी के साथ बने रही है राजनमा टीवी के साथ धन्यवाद